Welcome to HTML. आज हम HTML5 में मार्क टैग का यूज़ करना सीखेंगे। मार्क टैग की हेल्प से आप बेसिकली अपने टेक्स्ट को, पर्टिकुलर टेक्स्ट को आप हाईलाइट करवा सकते हैं। चलिए हम यहाँ पर एक एग्जांपल लेते हैं। यहाँ पर हम क्या करेंगे, हमने यहाँ पर इस पर्टिकुलर फाइल का जो टाइटल रखा है वो रखा है example of mark tag. Then हमने यहाँ पर पैराग्राफ टैग के अंदर कुछ टेक्स्ट टाइप किया है। सपोज आप यहाँ पर इंक्रीज्ड बाय 100% को हाईलाइट करना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे, जिस टेक्स्ट को आप हाईलाइट करना चाहते हैं उसके जस्ट बिफोर आप यहाँ पर मार्क टैग लगाएंगे और जहां तक आपको टेक्स्ट हाईलाइट करना है उस टेक्स्ट के एंड में आप मार्क टैग को क्लोज कर देंगे। यहाँ पर हमने टेक्स्ट हाईलाइट करना है इंक्रीज्ड बाय 100% तक, तो हमने यहाँ से मार्क टैग स्टार्ट किया और यहाँ पर आकर मार्क टैग को क्लोज कर दिया। अब हम कंट्रोल एस करते हैं इस फाइल का प्रीव्यू देखने के लिए। F5 press करेंगे तो आप देखेंगे कि हमारे पास जो इंक्रीज्ड बाय 100% है वो येलो कलर से हाईलाइट हो चुका है। अगर आप चाहते हैं कि जो टेक्स्ट है हमारा इंक्रीज्ड बाय 100% ये येलो कलर से हाईलाइट ना होकर किसी और कलर से हाईलाइट हो, तो आप इसका कलर चेंज करने के लिए क्या करेंगे, मार्क टैग जहां पर आपने स्टार्ट किया है यहाँ पर स्पेस देंगे। Then आप यहाँ पर लिखेंगे style is equal to comma start करेंगे, यहाँ पर आप लिखेंगे कॉमास के अंदर बैकग्राउंड, बैकग्राउंड कलर, बैकग्राउंड के बाद डैश देंगे, then colour लिखेंगे, then हम कॉलन लगाएंगे और यहाँ पर आप कोई भी कलर सेट कर सकते हैं। सपोज हम यहाँ पर करते हैं लाइट ब्लू, लाइट ब्लू आप बिना स्पेस देकर लिखेंगे, कंट्रोल एस करेंगे फाइल सेव करने के लिए, F5 करेंगे तो आप देखेंगे कि रिफ्रेश होने के बाद हमारा जो टेक्स्ट है वो लाइट ब्लू कलर से हाईलाइट हो चुका है। तो इस तरह से हम अपने HTML file में अपने वेब ब्राउजर पर किसी भी टेक्स्ट को किसी कलर से हाईलाइट कर सकते हैं। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, उस टेक्स्ट के जस्ट स्टार्टिंग में आपको मार्क टैग लगाना पड़ेगा। अगर आप उसका कलर चेंज करना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे, style is equal to background colour लिखेंगे कॉमर्स के अंदर और कॉलन लगाकर उसका कलर देंगे। Then उस टेक्स्ट के लास्ट में आप मार्क टैग को क्लोज कर देंगे। यहाँ पर आप एक चीज का ध्यान रखेंगे कि गूगल, फायरफॉक्स और मोजिला एंड ओपेरा ये तीनों ब्राउज, मेजर ब्राउजर ही मार्क टैग को सपोर्ट करते हैं। Thank you.